अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा, तो थैंक्स पर ज़रूर ट्लिक करें और अपना प्यार भेजिए अगर करें ये ऑलूर बेजिए करें लगा ट्लिक करें हो बाइखभ fellowship ये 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 विडियोग हम आपना आपको ये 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 अपको ये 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 विट सकततों प्यार ट्लिक करें ने ये खाला है कौने महापी? कौने महापी? कौने महापी? झाल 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 कौने आपे? कौने आपे? कौने? मुझे पता था तुम एक नंबर की डर पोको ऐसे में को मजाग करता है तुम्हे तुम्हे नी जान ही निकाल वी? अरे कौन यार कुछ तेनों मैं हमारी फिल्म रास्त्री रिलीस होने वाली है और हम लोग ओडियन्स को डराने वाले हैं और तुम खुद डर रही हो? कि तुमने इस अफिया कैसे? हमारी तालेंट अर्ट डिरेक्टर अबिंदिया की मदद से इसका मतला मैं तुमसे जरी होगी ओके मैम शॉट रडी है तुमने इसको नेहा, तुमने नेक्सिन के प्रोपटीज लाई? नहीं मैम क्यों? मुझे वहाँ डर लगता अके लिए जाने में क्योंकि वहाँ आत्मा है आत्मा? कमोन नेहा ये आत्मा ये आत्मा कुछ नहीं होता है सब कहानिया है ओके फाइन मैं जा के लिए आत्मा शॉट क्या है? मैं आपके एंट्री वहाँ से और आपके हाथ में लैंप अके अपको धिरे धिरे चलते हुए ये लैंप इस टीबल करें अके या जो रोल सांट 34-5-1-8-1 अक्शन 4-1-8-6-6-7-8-1 करिशन रोल सौंग एक्षिन बिंदिया कुट समझ की तुम इशा से मिलके मुझे डराने की कोशी कर रही हो बिंदिया तुम्हें क्या लगता है? तुम बिपाशा को डरा लोगी हुझे मिलक्क बिंदिया बहुत मिलकी एक्टिंग होगी, क्यो बिंदिया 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 बिंधिया! मैम, उठीए मैम! बिंधिया! मैम! बिंधिया! बिंधिया! अम्पिरंस भिलाउ, जल्दी! जाओ, जाओ! वेस्के तपल्स में जल्ड़े! पक्रफिया! जाओ, मैम! बावको वहां के लिए नहीं जाना जाये था! यह ज़रूस ही आत्मा काम है! आत्मा? चाह मैम! मैंनुस आत्मों को अपने आँखो से देखा! मिरेफॉन दो! प्रफॉलाए ACP विपाशे जी आप यहां पर राज 3 फिल्म की शूटिंग कर रही है जी, A.C.P. साब राज 3 सेवन सप्टेंबर को रिलीज हो रही है तो बस लास्ट दो तीन सीन्स शूट कर रहे थे तो जब आप अपना शॉट दे रही थी, उसी वक्त ये अलमारी खुली और पिंदिया की लाज बाहर गे गए जी, हाँ और इशाजी जिस वक्त ये हादसा हुआ उस वक्त आप क्या कर रहे थी? साब मैं तो अपने वैनिटी वैन बे थी इस सीन में मेरी जरूरत नहीं थी तो अगले सीन की डायलोग से आद कर रहे थी चल कोई बात थी, ठीक है फिराल आप लोग जा सकते लेकिन अगर हमें जरूरत पड़े तो आपको फिर से तकलीव देंगे हम? तकलीव की कोई बात नहीं है आप लोग तो CID वाले हैं, रिल लाइफ हीरोज, रहापी तो हमें तो थांक्यू वर्य मच्छ थांक्यू नहा, तुम बिंदिया की असिस्टन्ट हो गाना? जी सर, और ये खुन उसी आत्माने किया है जो इस हवेली में भटकती रहती है देखो निया, कोई आत्मा आत्मा नहीं होती, सब जूट है ये, समझे? नहीं सर, आप चाहें माने या ना माने, आत्मा है तुमने देखा है आत्मा को? जी हाँ, मैंने अपने आखों से देखा है मैं वो भयानक नजारा कभी नहीं भोल सकती ओ गॉड़, इतना सारा सामान, कहां ढूड़ो उस मूर्ती को मैं? मैंने बिल्या मैम को बताया था, मगर उन्हें मेरी बात पर एके नहीं किया उनको उस कम्री में जाने के वाद किसी ने देखा भी नहीं निहा, इस हवेली का मालिक कौन है? पता नहीं सार तुब इर हवेली की देखबाल कौन करता है? सार, रमेश है, जो यहां का केटगर है रमेश? इधर आ जी साब निहा किस आत्मा के बारे में बात कर रही है? कुछ जानते हो? नहीं सार, मैंने सिर्फ सुना ही है, आत्मा देखी नहीं है पुर्वी, इस निया के साथ उस कमरे में जाओ जहां पर फिल्म शूटिंगे प्रॉपर्टी रखी जाती है सर, क्या मेरा जाना जरूरी है? आएए मेरे साथ, गबराएए मत, कुछ भी नहीं होगा, चलिए घरमेश, बात बता, हवेली का मालिक कौन है? जी, घरमेश साब, मगर साब, उनकी तो दो साल पहले मौत हो गई तो यह अवेली अब किसके नाम पर है? जी, उनकी वाइफ, आर्ती के नाम? कहां रहते हैं, आर्ती जी? जी, जुभू में, मगर फिलाहल तो वो पूने गई हैं, कल तक आएंगे अच्छ, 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 यह हवेली शूटिंग के लिए भाड़े पर कौन देता है? जी साब, वो दलजीत दलजीत, दलजीत, दलजीत को बुलाओ जैर, इसकी आँखें देखी? आँ सर, इस तरह से आँखें लाल हुई हैंशा लगता है कि इसकी मौत दम गुटने से हुई और सर, इसकी सिर के पिछले हिस्से में भी चोट लगी, शॉली भी सर, सर हाँ उस कम्ब्रे से मुझे लोही की रॉड मिली को ऊपर कुछ बाल भी लग लगे लगता इसी रॉड से इसी रॉड से बिंदिया के सिर के पीछे वार किया गया है निया, बात बता क्या, बिंदिया की किसी के साथ कोई दुश्मनी थी, कोई जगड़ा बगड़ा था नहीं सर, बिंदिया माम तो बहुत अच्छी थी उनकी किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी तो फिर किसी ने इनका खून क्यों किया कोई तो वज़ा होगी न कोई जवाब नहीं है तो निया जी आप ये बताइए कि आत्मा ने बिंदिया के लाश को अलमारी में क्यो रखा आत्मा को क्या ज़ुरत थी लाश को चुपाने की सर्वो वो क्या सर्व उजे तो लगता है किसी अंदर वाले का यहाथ है इस खून में इन सारे लोग के सामने लाश को यहाँ अलमारी में लाके रख दिया है किसी ने देखा कैसे ने वही तू यह नहीं तुम्हें कहाँ सर्व सर्व यह दलजी थे यहां की मैनेजर हेलो सर्व तो आप है जो इस हवेली को शूटिंग के लिए देते हैं भड़े पर देता था सर लेकिन इस बार नहीं देना चाहता था लेकिन यह पर सर मैंने जिद की और तंग आकर इनोंने यह वेली दे ही दी दलजी जी ऐसी क्या हर रोज यह शूटिंग वाले सूपर नेचुरल घटनाओं का जिक्र किया करते थे मेरा दिमाग खराब हो गया था सर आपको लगता है कि यह कानिया सब जूटी है यह मैं कैसे बता सकता हूँ मैंने अपनी आखों से कुछ ऐसा नहीं देखा है ठीक है यह सर अज रात तुम क्यों नहीं सर व अमावस सुनाएं अमावस की रात को आत्माओं की शक्तियां सौ गुना बढ़ जाती हैं ओ दलजीद जी आत्माओं की शक्ति की तुम फिकर मत करना उतो दया हमारा ने पठलेगा पता चलेगा आपको किस की शक्ति स्यादा है पंदरा साल तक CID में काम करते करते, प्रद्यूमान और देया भी आदे से फॉरेंसिक डॉक्टर तो बनी गए है क्यो सानुके, तुभी कोई शक है? शक? अरे नहीं बॉस, पूरा यकीन है, इसलिए तो कह रहा हूँ मेरा लब तो आप लोगो पता चली कहा होगा, इसकी मौत कैसे होई है दम बुटने से और उस बाल का क्या हुआ जो हमें रॉट के उपर मिला वो बाल भी इस बिंदिया कही है वह, बगर आप हमें यहाँ कुछ नया बताने वाले थे मैंने ऐसा कहा था हाँ, आए, मेरे साथ है यह देखे बॉस सावं की यह मुझे कपड़े का फाइबर लगता है बिलकुल और ऐसा ही फाइबर मुझे इसकी नाग के अंदर भी मिला है तो टेस्ट किया हाँ सर मैने टेस्ट किया ऐसे फाइबर जादा तर पर्दे वगर बनाने में इस्तमाल किये जाते हैं पर्दे से दमगोटने वाली आत्मा आत्माने फ्रेडी आत्माने खुनी और यह खुनी जो भी है ना वो कौन है यह आज रात को पता चल जाएगा सर सर, सर प्लीज एक बर फिर सोच लीजिए इस हवेली में रात बिताना खत्रे को दावत देना है सर रमेश ठीक कह रहा है सर हम लोग यहाँ दिन में नहीं आसकते हैं बिलकुल नहीं जरा देखे तो यहां माउस की रात को होता क्या है जो उस डलजीत के पसी में छूट रहे थे सरचिन वहाँ देखो पुर्वी और शेडी तुम आप किसा चलता हूँ नहीं तु उपर जाओ उपर? चलो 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 मैंने सुना है आत्मा है इंसानों को खा जाती है आइसी बात मत करो सर आइसी बात मत करो सर सुनी आपने आत्मा क्या हो सुनी शुश शुश रिबड़ वहां से आवाज आ रही है क्यों रहा है? मुझे हाट अटेक हैता लो सर वहां वहां कुई है सर वहां अब यह अपरी ते दाओ क्या है? कुछ भी तू नहीं है आगे दिखते चलो, आप जाओ सर, मैं नहीं जाओंगा दर पूक गईगा, मैं देख्था हूं लिकस्ट्टास każघ में होगा आप म! आप म! आप म! आप म! यहां गर्डी मेरे आईने में दिखिए! फ्रेडी. मेरे सामने कभी आत्मा की बात मत करना सब्हें! लगतर फ्रेडी.. फ्रेडी ने यहां किसी लड़की को देखा है इस आईने में. देखा थ्रे, गर क्या अंदर भी हामा होस्या! फ्रेडी चप. यहे! रमेश! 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 जा हुआ! रमेश! रमेश! अनक्ता किसने हमला की है सरस्ते फेरी, परवी, इसे आउस्परेल लेकी जाओ सरस्ते, चलो तुमूते हो सर्क रमेश! सरु यहीं पर कोई छेड़काने की गई है, बिजली काटने के लिए वेड़े की सर, यह एलेक्ट्रिक की वायर काटी गई है वह, एलेक्ट्रिक की वायर काटा गया यह, हुआ वह, प्लीज, वहायर मदाद कीजिए, प्लीज क्या मुझे? सार, किछी ने चाकू मर दिया इंको चाकू मर दिया? किस ने? सार, एक अदमी इस तरफ से दोड़ते हुए आया और मेरे दोस्त को चाकू मर दिया और बाइक लेके भाग गया किस अब गयो? सार, इस तरफ एक मट, एक मट कुछड़ी होगा, कुछड़ी होगा परले हवेली की बिजली काड़ती पर हमेश के अमलार अब ये बच के जाएगा का हलो, एमुलेंस आप लोग अपनी आखे खुली रखो वो बाइक हवा में गायत तो नहीं हो सकती न? कही ना कही तो मिलेगी हाँ, और जैसे कोई खबर मिले फॉर्ण मुझे इंफॉर्म करना वो ओके बड़ा चालाख है ये खुड़ी दया, बड़ा चालाख है जैसे उसे पता चल गया कि उसका भंडा पुटने वाला है उसने हवेली की बिजली ही काड़ती हाँ सर, और फिर रमेश पे हमला कर दिया थाके हमें भी यकीन हो जाए कि वो हवेली हॉंटेड है हाँ, लेकिन उसका नाठक हम ज्यादा दिद चलने नहीं देंगे उसके नाठक पर परदा गिरा नहीं पड़ेगा मगर कैसे सर? एड़ी, उने कभी नाठक देखा है नाठक पर परदा गिराने का बटन स्टेज पर होता है मगर पीछे के तरफ जो किसी को दिखाई नहीं पड़ता मगर सर, वो तो स्टेज है और ये हवेली इस हवेली में भी कोई ऐसा बटन है कोई ऐसा रास, खुफिया रास जो हमें दिखाई नहीं पड़ रहा है हाँ सर, कोई तो खुफिया रासता है जहां से बिंद्या की लाश उस अलमारी में रखी गई वरना खुनी का सबके सामने लाश लेके आना इंपॉसिबल है हाँ दया, वो अलमारी जहां से हमें बिंद्या की लाश मिली उस हवेली में जाकर फिर से वो अलमारी चेक करनी पड़ेगी कोई ना कोई खुफिया रास्ता तो जरूर है इस कमरे में जिसके जरीय वो नाश यहां पे लाई गई और इस अलमारी में रखी गई चेक करो चेक करो तो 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 यहाल तो यहाल तो कि यह देगा तुम लोगों नहीं? सरी यह तु रिग्लोटर है? हाँ, मगर जिस शादी में दूला दूला ना आओ, वहाँ बारातियों के क्या काम? मतलब सर, उपर देखो, उपर पंखा ही नहीं है. और यहाँ, रेक्विलेटर, ठीक से चेक करो आसपास, कहीं कोई आवाज आ रही है, कोई रास्ता कुल रहा है कहीं पे, कोई दर्वाजा, कुछ भी? सर्च, कहीं कुछ भी हो रहा है? दो रहा है? प्रियोरा? प्रियोरा? जोभी तक हमें चक्मा दे रही थी. चलो अंदर देखते हैं, और कौन-कौन से जादो छुपे अंदर. प्रियोरा? सर्ज. पानिकल. यह देगी, सर्ए. तो सीडीज और यहें, सीडीपल. सीडीपले हैं? लगा के देखो, क्या है? तो यह है आत्मा की आवाज, इसी आवाज से लोगों को डरा रहा था वो, एक जैसी दो-दो पेंटे, एक असली और एक नकली नकली पेंटिंग बनाई जा रही है यहाँ पर सर, यह देखिए, दो मूर्थियां बिलकुल एक जैसी यह चल ला यहाँ पर, और इजनल मूर्थियों और पेंटिंग्स की नकल तयार की जा रही है सर, सर यह देखिए सर, यहाँ जरूर किसी की हाता पाई हुए है और और यह कपड़ा शायद इसी कपड़े से बिंदिया का नम गोटा गया था यह है वो लड़की, जो आत्मा बन के लोगों को डरा रही थी सर, यह तो मार चुकी है लेकिन सर, इसका खून किस न किया होगा सर, कहीं सब के पीछे दलजीत का हाथ तो नहीं दलजीत ही है तब यह तो आमावस का बहाना बना रहा था ताकि दो दूनों में यह सारा माल ठिकाने लगा सके शर, बोड़ी को फोर इंसी क्लैब बेच्वा पता लगा उस दर जीत कर उसका मोबाइल ट्रैक करो उसके कॉल्स की डिटेल्स निकालो पता करो किन किन लगों ने उसे फोन किया था और आखरी बार उसने किस से बात की दी कर सके तो है कि अशननकी क्या चल यह एग वताओ यार क्या चल रहा है इतना मेकप थुपा गया इसके चेरे पर कि इसका मेकप निकालते निकालते मेरे पासी निकल गया यह दो यह लड़की जरूर किसी ठेटो गूप या फिल्म उनिट से जुड़ी होगी सर इसलिए सा मेक अप करके आत्मा कर रोल कर रहे थी लोगो टराने के लिए प्रिडी एक काम करो शेर में जितने भी फिल्म प्रोड़क्शन यूनिट सर कास्टिंग एजन्सीज है वाँ जाकर कि इस लड़की का फोटो दिखाओ शायद पता चल जाएगा यह है कौन यह सर हलो कहां पे न्यू वेस्टन ट्रांसपोर्ट कमपनी ठीक है थांक्यू सर दलजीत ने अपना फोन ओफ करने से पहले आखरी कॉल न्यू वेस्टन ट्रांसपोर्ट कमपनी को किया था न्यू वेस्टन ट्रांसपोर्ट कमपनी ज़रूर इस कमपनी से ट्रॉक है टेंपो बुक्या होगा पुरानी पेंटिंग और मूर्तिया ट्रांस्पोर्ट करने के लिए? विने, इस न्यू वेस्टन ट्रांस्पोर्ट कंपनी में जा कर पूछ ताज करो, देखो क्या पता चलता है? हम लोग C.I.D. से हैं, रुम्जे कुछ सवाल पूछने हैं में C.I.D. से? मैं तो बड़ाई इमानदार आदमी हूँ, सर. तो इमानदार इसे ही जवाब देना? तुम्हारा नाम क्या है? सूरज. मिस्टर सूरज, ये बताएए, डीके मैंशन में आपने कोई ट्रॉक भेजा था? डीके मैंशन वो पीतल की फैक्टरी के पास वाला? हाँ, उसी की बात कर रहे है. हाँ, बेजा तो था, मगर बात क्या है? वो सब छोड़ो. ये बताओ, कि ये ट्रॉक किसने बुक किया था? सुन्दर ने किया था. सुन्दर या दलजीत? दलजीत? ये नाम तो मैं पहली बार सुन रहा हूँ. किस नंबर से फोन आया था? जी, वो लैंड लाइन पे आया था, इसलिए नंबर तो मुझे मालूम नहीं है. कौन से ड्राइवर को भेजाता तुमें? विमल. ये विमल का है? ट्रॉक लेकर वापस आ गया? नहीं, अभी तक तो नहीं आया. वापस नहीं आ? जे, ये केस तो उलस्ता जा रहा है, मुझे तो लगता है उस दलजीत नहीं सुन्दर के नकली नाम से फोन किया होगा. PQR 4784Z ये ट्रॉक तो यहीं पर है? ये सुरज ने उम से छूट क्यू का हूँ, कि विमल अब तक ट्रॉक लेकर वापस नहीं आया? CID से जूट बोलके तुन्हें अच्छा नहीं किया, एखा! किससे बात कराथ? वो, फोन उठानी रहा है, ये तो हम पता लगा ही लेंगे, तो किससे बात कराथ? ज़ड़, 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 अर्डुक साब, क्या? रमेश को होज आ गया? ठीक है, अब भी उस फ्रिल पोस्त है, भूख आवर जाओंगा साब, मगर उस हवेली में कभी काम नहीं करूँगा, वो आत्मा, वो आत्मा ता मुझ को मार ही डालती, देखो, ये आत्मा वात सब बेकार की बाते है, ऐसा कुछ भी नहीं होता, तुम पे हमला किसी इंसान ने किया है, किसी आत्मा ने नहीं, तो हमें ये पता लगाना है कि वो इंसान कौन है, अच्छा एक बात बताओ, इस लड़की को पैचानते हो? नहीं साब, अच्छा ये बताओ कि उन फिल्म वा याद में अकेला था है, कोई और भी आता था इसके साथ, एक लड़की के साथ आता था सहाब, अलग-अलग पार्टियों को घर दिखाने के लिए, मुझे लगा हवेली बेचने की बात चल रही है, शायद, नाम क्या था इस ब्रोकर का? जी, जैश, जैश, इसका कोई नंब से ट्रक बुक किया था, उस ट्रक वाले से पता नहीं चला तो क्या हुआ, हवेली बाले से तो पता चलेगा, उस इस्टेट एजट जैश से, सर, उस आत्मा वाली लड़की का पता चल गया, सर, इतने जल्दी पता चल गया, अरे बाह, बेरी गूट फ्रेड़ी, पता चला, सर, एक काफ्टिंग एजनसी में जाके उसकी फोटो दिखाई, कुछ लोग ने तो मुझे रोल भी उफर कर दिया, मर गया, हाँ, हाँ, वो बारे में बाद में देखते है, पहले ये बताओ, उस लड़की के बारे में क्या पता चला, सर, स्वीटी नाम की एक छोटी मूटी के लिए, सर, सर ये जैश, वही ब्रोकर जो हवेली बिक्वाने के लिग गरा रहा था, जैश, तो बताओ जैश, क्या बताओ साब, मैं तो परेशान हो गया हूँ सह वेली से, कस्ट्रोमर लाला के थक गया हूँ, पर हवेली बिखी ही ने रहे, जैश, तुम्हारे साथ एक लड़की भी आती थी ना, हवेली दिखाने के लिए, कहीं आप मिताली की बातों नहीं कर रहें साब, हाँ शायद वही होगी, कौन है ये मिताली हाँ, हावेली के मालिक थे धरमेश, दो साल पहले उनकी मौत हो गई, मिताली उनहीं की बेटी है, यह वेली बिक्व नहीं रह मगर वो दलजीत है ना उसने पेकूफ ही कर दी पार्टी से जाकर कह दिया कि हवेली में वास्त दोस्च है मुझे तो इतना गुस्सा आया मन कियो कि उसके गर्दन मरोड के रखतो दलजीत जैशिये मिताली का मिल सकती है मैं अपने घर में साथ अपनी मां आर्ती के साथ हलो हाँ हाँ ग्रेट थैंक यू सर मोबाइल कंपनी वालो का फोन था रांस्पोर्ट कंपनी वाले ने जब दलजीत को फोन किया तब वो एलम जंक्शन के एरिये पे था तब दल्जीत एलम जंक्शन पे था, एलम जंक्शन. जी हम एलम जंक्शन से तक्रीबं तीन किलो मेटर की दूरी पर. यहा? ओके, थैंक यू. सर, उस ट्रांस्पोर्ट कंपनी वाले ने दल्जीत को इसी एरिया में फोन किया था. इस एरिया में तो आगी सिर पेक ही कह रहे हैं, बागी सब तो संसान है. यह रांगर. उसकता है, दल्जीत, तेहें पे चुपके बैठाओ. तन उस देखने. तेखिए, आप लुगों को बहुत बड़े इकलत फेमी हुई है, ओफिसर. मिताली हवेली जाही नहीं सकती. वो तो सिंगापूर में है. एमबी के पढ़ाई कर रही है. अगर मिताली सिंगापूर में है, तो तीन दिन पेले वो डीके मेंशन में क्या कर रही है? आपको किस ने कहा कि वो तीन दिन पेले मेंशन में थी? जैश ने. वही ब्रोकर जो मिताली के साथ मिलकर उन लोगों को वो हवेले दिखाता है जो उसे खरीदना चाहते है देखे, मुझे जेश बहुत बड़ा फ्रॉड लग रहे है ये किसी और लड़की को मिताली बना के ये सब खर रहे है जेश जूट क्यो बोलेगा तो क्या मिताली जूट बोलेगी अगर वो इंडिया में होती तो क्या मुझे फोन नहीं करती वो घर नहीं आती क्या शायद मिताली वो हवेली आपकी मर्जी के बिना बेचना चाहती हो जी नहीं मिताली ऐसा कभी नहीं कर सकती वो जानती है कि मुझे हुआ हावी से कितना लगाव है मेरे बहुत पुराने ियादे जुड़ी हैं होस हबेली के साथ अच्छा ये हthers नाम पर हैjach आप निर्ग topli कि नाम पर है आप के या मिताली के आपके केर्टेकर रमेश पर जानलेवा हमला हुआ और आप पूछ रही है कैसा जू? वाट? क्या आप लोग क्या कह रहे हैं? कब हो आई है सब? अच्छा, कमाल दलजीत ने आपको कुछ बताया नहीं हा? मैं पूना गई भी थी, आज है सुपाई हूं इसे पैचानती है आप? जी नहीं, मैंने से पहले कभी नहीं देखा ये लड़की आत्मा बनकर आपकी हवेली में लोगों को डराती थी ए बगवान, उस्ची तो बहुत घपराट हो रही है ओफिसर, प्रीज जल्दी से मिताली को ढूंड़िये क्यों से कुछ होना जे प्रीज बच्ची बताईए, मिताली का कोई फोटो है आपके पास लगता है दलजीद नोदो गया रहा हो गया कर्चेक करो सारा यह बच्स ? मसली अबच्छ ये बच्स ते इसे बच्स है जो में में सह अवेली कुफिया कम्रे में ते यहाती है तकि सली है ंघीज दूझapa Taj kü Zelig स्पची प्रीज यहां से खरीदारों के पास सरगदल जीतने सारी चीज़े यहां पे छुपाई हैं तब तो यहां पे जरूर आएगा लो अच्रेया क्या है सार विताली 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 बार निकलो बार निकलो बाद बार मजए मथाली मथाली आँंखे, कोलो मทำ मताली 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 आँखे Qo pr vari मिज बचान Przy 10 मिजे 훔ख मिजे Europas हम लोग happy मुझे मार случае कोन कन मार सुल क्या नाम है असका दल्जीत दलजीट? कोई है दलजीट? वो आने वाल है आने वाल है? आने दो इस दलजीट के बच्चे को ऐसी तीक ही मिरची के लाएंगे कि दोती के तर आपने सारे जुरूम कबूल कर लेगा ने निखिल सिफ दोते कोई नहीं है कि दोते के मालिक को भी पिंजरे में बंद करना है चलो जल्दी आओ, जल्दी आओ मेरे साथ अलो यह सारे के सारे बॉक्सर्स टेंपो में अभी के अभी लोड करो समझे, चलो जल्दी आओ, देर नहीं चल, तुझे बाहर खुली हवा की सैन कराता हूँ चल, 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 आजा चाहर आजा तो सीमे तरीके से खड़ी हो जा, समझे क्या है भे? खड़े खड़े घूर क्या रहा है? आखे नीची कर कर आखे नीची चल जा काम कर जाकर कहाँ चली गए? अरे पीज, मुझे छोड़ दो चल, माटा कम कर, चल मुझे छोड़ दो, प्ली चोड़ दूँगा तुझे, चल न मुझे जाने दो चल, सी, चल इतनी मुश्किल से पकड़ में आई है, तुझे छोड़ दू चल, गारी चला चला चल, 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 बग ठीक से लगाया था ना? यह ज़िए पर आवास क्यों नहीं आदे यह उसको बग के बारे में पता तो नहीं चलिया एक बार यह फिरकेंसी फिर से चल कर लो यह ज़िए ओए तेज चला एक बार यह मेरे रास्ते से हट जाए तो वह अवेली भी नहीं बिकेगी और मेरा घर कानोनी काम भी नहीं बंदोगा यह का एक जाहरी ओँ हलो, हाजी मैं इताली को लेके धरमकाटा वाली पुरानी फैक्टरी में पहुच रहाँ जी, वहीं मिलते हैं तुरानी धरमकाटा वाली फैक्टरी वहाँ जा रहा है मजा रहा है, खुली हवा में सैर करने है हाँ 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 लुष लुष भाइब बाइब भाइब जाले करे जारो बुष एारो आया जएची आप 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 या आप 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 कि बहुत खुश हुई ने तुमेने यहां देखकर मैं चाहता हूं यह शुबकार यह आप अपने हाथों से करें और अपनी लाडली बेटी को गोली मारें आप एक माहो के मुझे मारना चाहती है अब क्या करें कल्यों की सौतेली मायना कुछ ऐसी होती है मुझे मत मारिये प्लीज मुझे मत मारिये मुझे मत मारिये प्लीज माँ वागल हुरत तुने मुझे क्यों गोली मारी दुबाग खराब हो गया तेरा तेरी फुदकने की कुछ ज्यादा ही आदत थी आज मिताली को मार कर कल मुझे भी रास्ते से हटा देता और जायदात का मालिक बन जाता ऐसा मैं होने नहीं देती इसलिए टाटा अब मदने की तुम्हारी बारी नहीं मुझे मत मारो प्लीज मुझे मत मारो मुझे छोड़ थो प्लीज मुझे मत मारो अँआ अँआ हाँ मेंके मुझे मुझे भाफ कर देचे, मुझे माफ कर देचे, प्लीज प्लीज पैसे के skal ऌऑ मुझे अंधा कर दिया था ऐसाभी क्या लालच जिसने तुम्हे अंधा कर दिया कि मां-बेटी के रिश्टे की मर्यादाई बोल गई मेरी चोछ गिए उसके लिए में बहुत जर्मितना हूँ मैने ही अफ़ा फेलाई थी कि उस हवेली में आत्मा है ताकि कोई भी इस हवेली के आसपास ना भटके और हम मूर्तियों का गैर कानुने काम बिना किसी अर्चन के कर्पर और जब मिताली ने हवेली बेचनी की ठान ली बिन्दिया ने वो खुफिया रूम देख लिया था इसलिए मैने उसे मार दिया और वो जुनियर आटिस्ट जो आत्मा बन के लोगों को डराती थी मुझे ब्लैकमिल कर रही थी इसलिए मैने उसका भी काम तमाम कर दिया सर ये तो अपने गुनाहों की दास्ता ने ऐसे बता रही है जैसे इसे कोई बहुत बड़ा मेडल मिलने वाला मेडल तो इसे मिले गई लेकिन वो सोने चांदी का लॉकेट नहीं होगा फांसी का फंदा होगा